हिमाचल प्रदेश में धर्मपुर ऐसा विधानसभा क्षेत्र है जहां पर ठाकुर महेंद्र सिंह को हराना आसान नहीं है, चाहे वो भाजपा से खड़े हों या किसी दूसरे दल से या फिर आजाद। और उन्होंने ऐसा करके भी दिखाया है। अब फिर से प्रदेश में चुनाव है और धर्मपुर चर्चा में है। Guinness book of world record में धर्मपुर और महेंद्र सिंह का नाम शामिल है। लगातार चुनाव जीतकर कांग्रेस के कैडर के साथ भाजपा के कैडर को भी अपने साथ जोड़कर खुद को मजबूत किया है। अब फिर चर्चा उठने लगी है कि महेंद्र सिंह चुनाव कहां से लड़ेंगे और क्या भाजपा परिवार की परिभाषा में परिवार के दूसरे सदस्य, जिसमें प्रमुख रूप से बेटा रजत ठाकुर शामिल है, टिकट उसको देगी या फिर नहीं। हालांकि बेटी वंदना गुलेरिया की दावेदारी भी भाजपा से मजबूत है, लेकिन यहां पर कुछ और नाम एक बार फिर चर्चा में है। प्रियव्रत शर्मा भी एक नाम है जो चर्चा में फिर से आ गया है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के खास दोस्त तो वे है ही, इसी के साथ भाजपा का मजबूत चेहरा भी धर्मपुर से है। भाजपा सूत्रों की माने तो जयराम ठाकुर उन्हें महत्वपूर्ण पद पर रखना चाहते थे, लेकिन महेंद्र सिंह के दबाव में वे प्रियव्रत शर्मा को कोऑपरेटिव बैंक का डायरेक्टर ही नियुक्त कर पाए थे। इसी तरह पूर्व धूमल सरकार में ओएसडी रहे संजीव कटवाल भी संधोल के इलाके से एक नाम जरूर है, लेकिन प्रियव्रत शर्मा जैसा मजबूत नाम नहीं है। वहीं नरेंद्र अत्री भी एक पुराना नाम धर्मपुर का है और टिकट की दौड़ में उनका नाम हमेशा रहता है, लेकिन धूमल काल में टिकट नहीं मिला तो ऐसे में अब उन्हें टिकट मिलेगा, इस पर संशय बरकरार है। वे धर्मपुर से जयराम कैंप का चेहरा भी नहीं है। ऐसे में अब धर्मपुर की राजनीति में कुछ नया और बड़ा होगा, इस बात की चर्चा होने लगी है। प्रियव्रत शर्मा पहले भी चुनाव लड़ चुके हैं, अब समय बदला है और जयराम सरकार मजबूत हुई है। ऐसे में कहीं ना कहीं अब प्रियव्रत की दावेदारी को भी चार चांद लग गए हैं। कहीं ना कहीं नरेंद्र अत्री, संजीव कटवाल की दावेदारी को प्रियव्रत शर्मा की चुनौती सीधी नजर आ रही है। लेकिन ये सभी समीकरण उस स्थिति के हैं जब महेंद्र सिंह खुद के लिए कोई बड़ा फैसला लेते हैं। कांग्रेस की बात करें तो कुछ विशेष धर्मपुर के लिए नहीं है और सारी स्थिति यहाँ पर महेंद्र सिंह पर टिकी हुई है।